दोस्तों नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल। न्यूज क्लिक के कार्यक्रम HafteKiBaat के साथ मैं उर्मिलेश। बंगाल से बहुत बड़ी खबर है, बहुत बड़ी news है, लेकिन दिल्ली में इसकी चर्चा उतनी नहीं है जितनी बंगाल में है। दिल्ली में थोड़ी बहुत अनुगूंज उसकी सुनाई पड़ी, लेकिन इसके इम्प्लीकेशंस, इसके राजनीतिक निहितार्थों पर कम चर्चा हुई। और वो खबर क्या है बंगाल की, कि बुधवार को बंगाल की चीफ मिनिस्टर साहिबा ममता बनर्जी ने संवाददाताओं से बातचीत के दौरान ये कहा कि आरएसएस में भी अच्छे लोग हैं, आरएसएस में सब बुरे नहीं हैं, आरएसएस में अच्छे लोग हैं, भरे पड़े हैं, वे सभी भाजपा को सपोर्ट नहीं करते। ये बयान ममता बनर्जी जी का है। अब उनके इस बयान पर सियासी बमचक मच गया बंगाल में। इसकी चर्चा सड़क पे, चौराहे पे, चाय कॉफी की दुकान पे, कॉफी हाउस में, पॉलिटिकल पार्टीज में और यहां तक कि तृणमूल कांग्रेस में भी चल पड़ी। मैंने कोलकाता के कई मित्रों से पूछी ये बात, पत्रकारों से, कुछ प्रोफेसरों से, कुछ एक्टिविस्ट नुमा लोगों से भी। सबका कहना है कि उनका ये बयान बड़ा दिलचस्प है और इसके बड़े निहितार्थ हैं। तो जो बातें उन्होंने कही और जिस उसको जैसे बंगाल में लिया जा रहा है, उसमें दो तीन बातें बहुत प्रमुख हैं दोस्तों। आखिर क्या वजह है कि ममता बनर्जी को ये बात कहनी पड़ी? अगर पॉइंट वाइज देखें तो मैं कुछ मुद्दे इस बारे में कि आरएसएस के प्रति वो क्यों मुलायम है, आपके सामने साझा करना चाहता हूं। पहली बात यह है कि क्या साझा विपक्ष 2024 के चुनाव में ऐसे किसी नेता को अपना पीएम फेस बनाने पर राजी होगा जो आरएसएस के प्रति इतना मुलायम हो जाए जैसे ममता बनर्जी आजकल हो रही हैं? एक बड़ा ये राजनीतिक इसका मतलब निकलता है, इसका नतीजा निकलता है। आखिर ममता बनर्जी ने ये बयान ऐसे मौके पर क्यों दिया जब उनके भतीजे अभिषेक बनर्जी और उनकी धर्मपत्नी और अन्य रिश्तेदारों के बारे में तमाम तरह की पूछताछ उन पर उनसे हो रही है। कथित कोयला घोटाले के लपेटे से बचाने के लिए छटपटाहट भी राजनीतिक हलकों में है, खासकर टी तृणमूल कांग्रेस में। तो बहुत सारे लोग जो बंगाल की राजनीति में सक्रिय हैं और बंगाल की राजनीति पर चर्चा करते रहते हैं कोलकाता में, उनका कहना है कि शायद शायद आरएसएस के प्रति ममता बनर्जी की जो मुलायमियत है, जो वो बार बार जाहिर कर रही हैं, उसके पीछे कहीं ये कारण तो नहीं है कि जिस तरह से उनकी पार्टी के कुछ नेता पहले ही ईडी और सीबीआई के घेरे में हैं, कुछ जेल में हैं और अब परिवार पर हाथ डाल दिया है। जब मैं आपसे बात कर रहा हूं उसके एक दिन पहले यानी शुक्रवार को अभिषेक बनर्जी को साल्ट लेक स्थित ईडी के दफ्तर में छह घंटे बुला करके छह घंटे उनसे पूछताछ की गई। अभिषेक बनर्जी भी दबे नहीं, उन्होंने कहा कि चूंकि अभी हाल ही में मैंने अमित शाह जी जो गृह मंत्री हैं उनके बेटे जय शाह के क्रिकेट मैच के दौरान तिरंगा उठाने न उठाने पर कमेंट किया था, उसकी तीव्र निंदा की थी, आलोचना किया था, इसलिए मुझे इस तरह से किया जा रहा है मेरे साथ। लेकिन अगर सच देखा जाए तो ये कोयले का जो मामला है बहुत पहले से चला आ रहा है। तो दोस्तों इस पर कांग्रेस के अधीर रंजन चौधरी जो लोकसभा में विपक्ष के नेता भी हैं, माने मुख्य विपक्षी दल के नेता हैं, इसके अलावा मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के मोहम्मद सलीम, एमआईएम के ओवैसी साहब और मार्क्सवादी पार्टी के एक दूसरे अन्य नेता सुजन चक्रवर्ती, इन सभी नेताओं ने ममता बनर्जी पर जमकर प्रहार किए हैं और इनकी बातें, इनके बयानात बंगाल के अखबारों में, खासकर बंगला अखबारों में और अंग्रेजी के अखबार में भी बहुत प्रमुखता से छपे हैं और कुछ नेशनल news में भी ये चीजें आई हैं। लेकिन ये जो खबर है, ये खबर के रूप में अगर आप देख रहे हैं तो वो तो छप चुकी है, लेकिन इसका जो अर्थ जो बार-बार मैं बताना चाहता हूं कि इसके निहितार्थ क्या हैं, इसका इंप्लीकेशन क्या है। ममता बनर्जी कहीं ऐसा तो नहीं कि बंगाल के चुनाव के जस्ट बाद जब वो जीती थी, भारतीय जनता पार्टी को बुरी तरह हराई थी, बहुत बुरी तरह तो नहीं लेकिन ठीक है, बहुत कांटे की लड़ाई थी, उसमें बीजेपी बहुत पीछे छूट गई थी, तो उनकी शानदार जीत मानी गई। तो क्या अपनी शानदार जीत पर ममता बनर्जी ने ठंडा, उसको बिल्कुल ठंडा कर दिया है उस जीत को, कोई गर्मजोशी नहीं रह गई है। एक जमाने में ऐसा लगा कुछ ही महीने पहले, जमाने में नहीं कुछ ही महीने पहले, कि प्रधानमंत्री पद की जो रेस है उसमें विपक्ष की तरफ से वो एक बड़ी दमदार कैंडिडेट उभर सकती हैं, लेकिन ऐसा करके आरएसएस की बड़ाई करके क्या वो साझा विपक्ष के लिए एक्सेप्टेबल होंगी? क्या ममता बनर्जी आरएसएस को चाहे भले ही खुश कर दें इस बयान से, लेकिन क्या वो साझा विपक्ष की ताकत के ऊपर खड़े होकर एक नेता बन पाएंगी? दोस्तों, ममता बनर्जी ने अगर देखा जाए अतीत तो 2002 में गुजरात दंगे के समय भी भारतीय जनता पार्टी या उस समय की जो राज्य की मोदी सरकार थी, गुजरात सरकार, उसके विरोध में भी कुछ खास नहीं कहा था। और हम सब जानते हैं कि वो अटल बिहारी वाजपेयी की सरकार में एक समय रेल मंत्री रही, फिर खान मंत्री रही, तो उनका एनडीए से नाता बहुत पुराना है। अब अधीर रंजन चौधरी ने कहा कि आरएसएस को पहली बार उसकी प्रशंसा नहीं कर रही है, पहले भी करती रही हैं, पुराना नाता है। माकपा के यानी मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के मोहम्मद सलीम ने कहा कि आरएसएस ने एक बार ममता बनर्जी को दुर्गा कहकर उनकी बड़ाई की थी, अब वह दुर्गा बनकर आरएसएस की मदद कर रही हैं। तो ये जो चीजें चल रही हैं, अब उसमें मैंने देखा कि एक मार्क्सवादी कम्युनिस्ट पार्टी के बड़े नेता सुजन चक्रवर्ती जो सांसद भी रहे हैं, उन्होंने कहा कि ममता बनर्जी सिर्फ अवसरवादी ही नहीं है, वो आरएसएस की एक तरह से बंगाल की राजनीति में बाद के दिनों में उसकी एक तरह से उसके, उसके सहयोग से वो ऊपर उठी हैं। एक बार फिर यह साबित हो गया है कि ममता बनर्जी भाजपा से लड़ने के काबिल नहीं हैं। अब ये एक लेफ्ट फ्रंट का आदमी यानी वामपंथी मोर्चे का एक व्यक्ति ये कह रहा है कि वो भारतीय जनता पार्टी से लड़ने के काबिल नहीं हैं। जाहिर है अधीर रंजन चौधरी भी यही बात अपने ढंग से कह रहे हैं। दिल्ली में भी जो नेशनल पॉलिटिक्स में जो लोग हैं वह भी ममता बनर्जी को एक संदिग्ध की तरह देख रहे हैं कि कहीं वो बीजेपी से बीच बचाव की कोशिश तो नहीं कर रही हैं। पिछली दफा जब वो आई थी यहां तो प्रधानमंत्री जी से मिली, लेकिन अपोजिशन के नेताओं से मुलाकात नहीं हुई। अपोजिशन के किसी भी साझा कार्यक्रम में वो हिस्सेदार भी नहीं बनती हैं।
तो ये जो पहलू उनकी राजनीति को लेकर हाल के दिनों में उभरे हैं, क्या माना जाए कि भारतीय जनता पार्टी ने उनको इतना तंग कर दिया है, इतनी, इतना परेशान कर दिया है, खासकर उनके एक मंत्री की गिरफ्तारी, छापेमारी और फिर परिवार के लोगों पर जिस तरह से लगातार हमला किया जा रहा है, लगातार गिरफ्तारी की तलवार लटक रही है, क्या इससे सचमुच स्ट्रीट फाइटर कहे जाने वाली ममता बनर्जी कुछ डिफेंसिव हो गई हैं, बचाव की मुद्रा में आ गई हैं? और भारतीय जनता पार्टी की सरकार यही चाहती थी कि वो बचाव की मुद्रा में रहें। तो हमारा ये कहना है कि ममता बनर्जी सचमुच पिछले कुछ महीनों से बंगाल के चुनाव के तत्काल बाद जो उनकी एक छवि उभरी थी राष्ट्रीय राजनीति के लिए, ऐसा लगता था कि वो पीएम की रेस में सचमुच आगे आ गई हैं। लेकिन हाल के दिनों में जो घटनाएँ घटी हैं बंगाल में और केंद्र के साथ जो उनका इस समय जो एक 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 लव हेट रिलेशनशिप दिखाई दे रही है, अब RSS पर वो इस तरह से कमेंट करती हैं तो ज़ाहिर है उसका मतलब क्या निकलता है। वो बीजेपी को खराब कहती हैं, RSS को अच्छा कहती हैं। वो कहती हैं कि RSS में बहुत अच्छे भी लोग हैं, सब लोग बीजेपी को समर्थन नहीं करते। तो ये सारी सर्टिफिकेट तो आप RSS को दे रही हैं, उस RSS को जिसका राजनीतिक मोर्चा भाजपा है। तो इससे यह लगता है कि कहीं ना कहीं जो पीएम रेस की लड़ाई है विपक्ष में, यानी विपक्षी दलों के कई नेता इस समय प्रधानमंत्री बनने बनने के आकांक्षी हैं, कम से कम प्रधानमंत्री के प्रत्याशी बनने के आकांक्षी तो जरूर हैं। इसमें कहीं ना कहीं ममता बनर्जी पीछे पीछे छूट गई हैं, ये बिल्कुल साफ दिखाई दे रहा है। और दोस्तों, कंसिस्टेंसी भी राजनीति में एक बड़ी महत्वपूर्ण चीज होती है। कंसिस्टेंसी, अगर निरंतरता, कंटिन्यूटी, लगातार बने रहना एक जगह, उसमें भी ममता बनर्जी पर सवालात हैं। वो एनडीए की पार्टनर रही हैं, कॉन्स्टिट्यूएंट रही हैं, कौन नहीं जानता। तो ये उनको कमजोर करने वाली बातें हैं जो हाल के दिनों में बंगाल की राजनीति से उभर कर सामने आई हैं। तो एक ये जो खबर बंगाल से उभरी है उस पर हमने आपके समक्ष ये अपनी टिप्पणी रखी।
दूसरी जो खबर, दूसरी जो news जो आपको मैं डिस्कस करना चाहता हूं आपके सामने, वो भी बड़ी दिलचस्प है और वो बिल्कुल साउथ से है, दक्षिण से है। श्रीमान chandrababu naidu, याद है एक समय कन्वीनर हुआ करते थे, कन्वीनर फ्रंट के, उस फ्रंट के जो सरकार चलाता था, बहुत बड़े नेता थे। एक समय माना जाता था कि वो प्राइम मिनिस्ट्रियल कैंडिडेट हैं, लेकिन पीछे छूट गए। पिछले चुनाव ने उनको बेहाल कर दिया। तेलंगाना में भी बेहाल और आंध्र प्रदेश में भी बेहाल। जगन रेड्डी ने उनको कुछ यूं पछाड़ा कि अब हालत बिल्कुल पंचर है। लेकिन लगातार वो छटपटा रहे हैं कि कैसे पुनः अपनी खोए हुए जनाधार को वो हासिल करें और जगन रेड्डी का आंध्र प्रदेश के चुनाव में मुकाबला करें, क्योंकि तेलंगाना में तो उनके लिए बहुत मुश्किल है, लेकिन आंध्र में वो समझते हैं कि वो लड़ सकते हैं बशर्ते कि कोई बेहतर एलाई उनको मिल जाए। अभी ठीक 15-16 दिन पहले वो यहां दिल्ली आए और प्रधानमंत्री जी से मिले, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी से मिले। हमारे सूत्र बताते हैं कि वो और भारतीय जनता पार्टी भी दोनों फिर से नए सिरे से अलायंस कर सकते हैं, नेशनल पॉलिटिक्स के लिए नहीं, स्टेट पॉलिटिक्स के लिए। क्यों? क्योंकि वाईएस कांग्रेस के नेता और मुख्यमंत्री आंध्र प्रदेश यानी जगन रेड्डी स्वयं इतनी ताकत बटोर चुके हैं राजनीतिक तौर पे कि वो भारतीय जनता पार्टी को अलायंस में नहीं रखना चाहेंगे अपने साथ, उसको कोई हिस्सेदारी सत्ता में नहीं देना चाहेंगे, क्योंकि उनको ये डर है कि भारतीय जनता पार्टी को अगर अपनी ओर से सत्ता में हिस्सेदार हम बनाते हैं, जिसकी कोई जरूरत नहीं है, तो ये छोटी सी पार्टी जो आज आंध्र प्रदेश में है वो कभी भी बड़ी पार्टी बन सकती है। गोवा में जैसे गोमांतक पार्टी को उसने खत्म कर दिया, जिसके कंधे पर चढ़कर वो गोवा में प्रवेश की थी, तो एक दूसरी गोमांतक पार्टी वो क्यों बने? तो इसलिए वाईएस राजशेखर रेड्डी के सुपुत्र और मुख्यमंत्री जगन रेड्डी हरगिज भाजपा के साथ मिलने को तैयार नहीं है। ऐसे में भाजपा के पास भी क्या विकल्प हैं? तो नारा chandrababu naidu ने जो ऑफर किया, बताया जाता है, ऐसा माना जाता है कि वो बीजेपी को आंध्र में अपने साथ लेने को तैयार हैं, लेकिन ज्यादा सीटें देने को तैयार नहीं है।
क्योंकि उनको मालूम है कि राज्य विधानसभा के चुनाव में भारतीय जनता पार्टी उनको बहुत मददगार साबित नहीं हो सकती है, लेकिन केंद्र के चुनाव में यानी पार्लियामेंट्री इलेक्शन में शायद भारतीय जनता पार्टी उनके लिए मददगार साबित हो, क्योंकि यहां मामला केंद्रीय सत्ता का होगा और बहुत सारे जो मामले भी चल रहे हैं तरह-तरह के, उसमें भी मुक्ति थोड़ी मिलेगी अगर भाजपा के साथ हो जाए तो। तो माना यह जाता है कि प्रधानमंत्री से chandrababu naidu की हाल की जो मुलाकात है वो अलायंस को लेकर ही हुई। और बड़ी दिलचस्प बात है कि जिस दिन chandrababu naidu नरेंद्र मोदी से मिले, प्रधानमंत्री जी से, ठीक उसी दिन उनके बेटे यानी नारा लोकेश गृह मंत्री अमित शाह से मिले। जो पिता है वो प्रधानमंत्री से जिस समय मिल रहा था, उसी समय जो बेटा है वो गृह मंत्री से मिल रहा था। तो ये लगभग तय है कि कोई न कोई राजनीतिक बात है, कोई न कोई राजनीतिक पहल है। और हमारे जो सूत्र बीजेपी के हैं वो बताते हैं कि बीजेपी उनके साथ अलायंस करने को राजी हो सकती है। तो देखिए, हो सकता है कि निकट भविष्य में एक दक्षिण भारत में भारतीय जनता पार्टी को एक नया एलाई मिल जाए, खासकर आंध्र प्रदेश में, और चुनाव में क्या स्थिति पैदा होती है ये हम उस वक्त देखेंगे। तो दोस्तों, ये दो बड़ी खबरें जिन पर चर्चा, जिनकी, जिनको लेकर कोई खास बहस उतनी नहीं हुई है, वो मैंने आपके सामने रखी, लेकिन हमारे हिसाब से ये दोनों खबरें बहुत महत्वपूर्ण हैं। और ममता बनर्जी की जो खबर है वो तो बहुत दिलचस्प है और उसके नतीजे दूरगामी हैं। तो इस सप्ताह इतना ही। नमस्कार, आदाब, सत श्री अकाल।